सिवान का नंबर वन और सबसे तेज ATN LIVE आप लोगों तक बता रहा है और दिखाने का प्रयास कर रहा है कि किस तरह से इस लॉकडाउन में जो असहाय लोग हैं उन तक कौन कौन से लोग मदद पहुंचा रहे हैं। और कई दिनों से हम इस खबर को दिखा भी रहे हैं, कई जगहों से खबर दिखाएं कि राजस्थान के लोग फंसे हुए थे, जहां पर उन तक राहत की सामग्री नहीं पहुंच पा सकी, पहुंच पा रही थी। कल डीएम ने एक्शन लिया और वहां पे प्रशासन के बड़े बड़े अधिकारी पहुंचे, भाजपा के भी कई लोग पहुंचे और राहत की सामग्री पहुंचाई गई। कुछ इसी तरह से अब हम आए हुए हैं शहर के कई इलाकों में और वहां पे जदयू नेता मंसूर आलम के द्वारा असहाय और गरीबों के बीच राहत की सामग्री पहुंचाई जा रही है। और आप देख सकते हैं अभी हम थाना रोड में मौजूद हैं और यहाँ पे इनकी टीम इनकी टीम आप देख सकते हैं सोशल डिस्टेंस बना करके। और सबसे बड़ी बात यह है कि सिवान शुरू से कौमी एकता का प्रतीक रहा है, चाहे हिंदू हो या फिर मुस्लिम हो, कोई भी अगर त्यौहार होता होते होता है तो दोनों धर्म के लोग एक साथ मिलजुल कर इस त्यौहार को मनाते हैं, चाहे होली हो या फिर दीपावली हो या ईद हो। और ठीक इसी तरह से मंसूर आलम भी यह एक संदेश दे रहे हैं। इनके साथ मंसूर आलम के साथ विजय सोनी है, तमाम कई हिंदू भाई भी हैं और कई मुस्लिम लोग, ये सभी लोग मिल करके दोनों समुदाय को के मिल करके ये लोग असहायों के भी जा रहे हैं और राहत की सामग्री पहुंचा रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक झोले का पैकेट बनाया गया है और इस झोले के पैकेट में हम अपने कैमरामैन से कहेंगे कि उसको दिखाएं कि किस तरह से यहाँ इसमें आलू, चावल, आटा है और हरी हरी मिर्च है, फिर नमक है, तेल है, तमाम तरह की चीज़ें हैं। पैकेटिंग की एक लंबी कतार, लगभग सैकड़ों की संख्या में ये जो है लंबी कतार लगाई गई है। और सबसे बड़ी बात है बिल्कुल साफ़ सुथरे एक झोले का पैकेट तैयार इनके द्वारा कराया गया है। और एक बहुत बड़ी बात यह है कि भीड़ नहीं लगाया जा रहा है। कई जगहों पे देखा जा रहा है कि भीड़ लगा करके और लोग राहत की सामग्री दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आगे से जो मेन गेट है उसको बंद करा दिया गया है और इसको होम डिलीवरी भी कराई जा रही है। और अगर इक्के दुक्के लोग आ रहे हैं तो बस उन तक दिया जा रहा है, पहुंचा दी जा रही है, ताकि सोशल डिस्टेंस का काफ़ी ख्याल रखा जा रहा है। और अब हम इनसे बात करेंगे जो जदयू के नेता मंसूर आलम है कि ये ये आप कई दिनों से काम कर रहे हैं, लगभग रोज़ का रोज़ की अगर बात करें तो क्या टारगेट है आपका, कितने लोगों तक, असहाय लोगों तक आप राहत की सामग्री पहुंचा रहे हैं?
अभी तक हम लोग पर डे 105 110 पॉकेट हर जगह पहुंचाया जा रहा है, हर मोहल्ले में, हर वार्ड में। ये हमारे कैट का तरफ से ये सारा व्यवस्था हो रहा है। राजनीतिक बात अलग है, लेकिन कैट के माध्यम से हम जिला अध्यक्ष होने के हैसियत से इस कैट के माध्यम से हम पूरे सिवान जिला में हर वार्ड, हर मोहल्ले, गली में 105 डेली हम भिजवा रहे हैं।
कैट क्या है पूरा इसके बारे में बताएं।
कैट ये एक संस्था है जो भारत सरकार से जुड़ी हुई है, जो मोदी जी ने कहा कि अगल बगल जो देखेगा समाज सेवी, उसी तरह समाज सेवी का एक कैट संस्था है जो भारत का, पूरे भारत में इसका संस्था है, हर जिले के जिलाध्यक्ष हैं।
जी। जी।
आज हम यहाँ बांट रहे हैं और कल हम गोपालगंज में ही, गोपालगंज के एसपी से बात हुई है तो गोपालगंज थावे मंदिर के पास कल बांटा जाएगा।
जी जी। यानी कि सिवान जिले से अलग हट करके भी दूसरे जिले में आप जाएंगे, तीनों जिले में आप लोग जा करके और पहुंचाएंगे।
तीन सीवान सीवान, छपरा, गोपालगंज, तीनों जिला के हमारा संस्था कैट जो है, विजय साहब विजय सोनी के साथ ये जाकर तीनों जिला में हमको देना है।
जी। जी।
डीआईजी साहब से हमने बोल दिया कि छपरा में आएंगे तो वो बांटेंगे। सिवान के एसपी से कल कहा, आज मनोज तिवारी से बात हो गई है, कल हम लोग टाइम देंगे तो दो बजे के बाद हम लोग कभी भी गोपालगंज जाके थावे मंदिर।
झोले में क्या कुछ इसमें राशन की सामग्री है जो आप लोग लोगों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं?
सब जितना ज़रूरत का चीज़ है सब हम दे रहे हैं। इससे ये पता चल रहा है कि इसको क्या ज़रूरत है। ये देने के बाद लोग हम लोग पास मुहैया कर रहे हैं तो गोपनीय तरीका से दिया जा रहा है।
जी।
देखने वाला एक अलग है और गोपनीय तरह से कितना हम भेज दें कि उसका परिवार का चलन वलन हो जाए, तो सब विजय साहब कर रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
विजय सोनी को हमने ये पावर दिया कि आप जो ऑर्डर करें उसको घर ले जाकर पहुँचे। जैसे अभी दस किलो चावल, दस किलो आटा एक इस घर में दे रहे हैं, दो परिवार है, दोनों परिवार बीस किलो चावल, बीस किलो।
यानी कि इसके बाद जो भी इसके बाद ये जी जी इसके बाद
हाँ हाँ इसके ये तो अलग बट रहा है। जैसे किसी को दस के जी की ज़रूरत है, बीस के जी की ज़रूरत है, पचास के जी की ज़रूरत है, उसको हम दे रहे हैं।
तो यह माना जाए कि तीन मई तक लॉकडाउन है और मंसूर आलम उस वैसे लोगों के लिए तत्पर हैं जो असहाय हैं, जिन तक राहत की सामग्री नहीं पहुंच पा रही है।
रोज तो हमारे प्रधान हमारे प्रधानमंत्री जी जो बात कहे, एन डी ए के हम लोग लोग हैं, प्रधानमंत्री बोले कि जो जितना हो सके अपने अगल बगल मोहल्ले टोले में ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग देखिए कोई भूखे नहीं मरे। उस उनके सिस्टम के सिस्टम, जैसे प्रधानमंत्री का सिस्टम जो बना कि हर गरीब को जो है कुछ ना कुछ मिले, तो हमारी संस्था, ये संस्था जो है हर घर में पहुंचाना चाहती है और हर आदमी को जो ज़रूरत का चीज़ है वो पूरा करेगी। और ये सोनी जी इसका काम कर रहे हैं। हम आते हैं दो बजे और दो बजे के बाद हम लोग बांटना शुरू कर देते हैं।
यानी कि सुबह से ये लोग तैयारी करके पूरा रखते हैं, एक टीम है और पूरी इस तरह से तैयारी होती है।
हाँ तैयार, हाँ एक टीम है, ये टीम तैयार कर रखती है। हम आते हैं दो बजे के बाद हम लोग उठा के भेजना शुरू करते हैं। ठेला वाला को पाँच सौ देते हैं, ये ले जाता है घर पहुँच जाता है।
तो आपने सुना, ये जदयू नेता मंसूर आलम थे और इनका कहना है कि कैट एक संस्था है और उसके द्वारा सिर्फ सिवान ज़िले में ही नहीं बल्कि छपरा और गोपालगंज, हालांकि अधिकारियों से जैसे कि इन्होंने कहा कि बातचीत हुई है और उस तरह से ये लोग जा कर के और असहायों तक मदद पहुंचाने का काम कर रहे हैं। हमारे साथ विजय सोनी है जो शहर के व्यवसायी हैं, इनसे बात करेंगे कि किस तरह से आप लोग तैयारी कर रहे हैं, असहायों की मदद कर रहे हैं, सुबह से आप लोग लग करके। आ, सोशल डिस्टेंस का भी हालांकि ख्याल इसमें रखना है, तो क्या कुछ तैयारी आप किस तरह से चल रही है
सबसे पहले मैं आपको मीडिया के माध्यम से आपका मैं धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ। साथ ही साथ यह भी एक छोटा सा स्लोगन है, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हम हिंदू हैं, वतन हमारा हिंदुस्तान हमारा। इसी नारे के तर्ज पर हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने हमें यह आश्वस्त किया है कि कोई भी गरीब अपने आसपास भूखा ना सोए, भूखा ना रहे। सभी मजदूर यदि मजबूरों को, गरीबों को, उनको हक तक उनके आवाज़ के अनुसार उनको राशन की सुविधा मुहैया कराए। जो भी आदमी है, जो भी समिति है, जो भी बंधु है, वो अपने माध्यम से कुछ ना कुछ उपलब्ध करा रहे हैं। हमारे सीवान कैट के जिलाध्यक्ष शेख मोहम्मद मंसूर आलम के तत्वाधान में हम सभी जिलावासी कैट के प्रभारी सीवान के हम विजय
और क्या माना जाए कि आगे भी इस तरह से आप लोग काम करते रहेंगे? तीन मई तक जो लॉकडाउन है और जिन तक खाना या फिर राशन की सामग्री नहीं पहुंचेगी तो उन तक आप लोग पहुंचाने का काम करेंगे?
हाँ, हम हम लोग कटिबद्ध है और अपने साथ हम लोग उत्साह भी लेके चल रहे हैं। तीन मई तक क्या अगर सरकार आगे भी लॉकडाउन की अवधि बढ़ाती है, उस अवधि में भी हम लोग सभी गरीबों मजबूरों के लिए हम लोग इस राशन की मुहैया प्राप्त कराते रहेंगे।
तो जाहिर तौर पे आपने सुना कि एक विजय सोनी थे और फिर मंसूर आलम से भी बातचीत हुई। इन्होंने कहा कि हम लोग तीनों ज़िलों में जा कर के और जो असहाय लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जिन तक राहत की सामग्री नहीं पहुंच पा रही है, उन उन जैसे जगह लोगों को ये लोग राहत की सामग्री पहुंचाने का काम कर रहे हैं। हालांकि विजय जी ने बहुत अच्छी एक स्लोगन भी कही और और भी लोगों को इन जैसे लोगों से सीख लेनी होगी कि किस तरह से यहाँ पे कौमी एकता का मिसाल यहाँ पे लोग कर रहे हैं और जाहिर तौर पे एक अच्छा मिसाल पेश करने का काम कर रहे हैं। हम हमारे साथ मौलाना साहब एक मौजूद हैं, हालांकि थोड़े से शायरी शायराने अंदाज में जो अभी स्थिति देखी जा रही है यहाँ पे, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, जिस तरह से उन्होंने स्लोगन कहा, इस पे हम दो शब्द चाहेंगे। आप दोनों सभी समुदाय के लोगों को एक साथ जिस तरह से माले की गुत्थी में सबको एक साथ करके चला जाता है, उस तरह से हम चाहेंगे कि इस विकट परिस्थिति में वो मैसेज आप दें हमारे चैनल के माध्यम से उसको छोड़।
देखिए, ये जनाब सोनी साहब और मंसूर आलम साहब ने जो ये काम किया है, नहायत ही अच्छा और बेहतर काम है। और ये नहीं कि इसमें सिर्फ एक तरह के लोग हैं, यानी हर तरह के लोग हैं और सभी लोगों की खिदमत की जा रही है। और ये जब तक इस तरह की बातें रहेंगी उस वक्त तक ये खिदमत की जाती रहेगी, यानी किसी तरह कोई मतलब इसमें ही नहीं है। और अब हम आप सबका ये आभार व्यक्त करेंगे कि सारे लोग हो कर के एकजहती का, मोहब्बत का, भाईचारे का ये सबक भी मिल रहा है कि ज़रूरत पड़े तो हमको आपको किस तरीके से मिल कर के सारे लोगों की खिदमत करनी चाहिए करनी चाहिए और होती रहेगी इंशाअल्लाह रहमान। यही हमारी दुआ है, यही हमारी कोशिश है। अब ज़रूरत के मुताबिक जहाँ जहाँ जैसी ज़रूरत आ रही है उसके हिसाब से ये लोग जा रहे हैं, मोहल्ला मोहल्ला वार्ड वार्ड जा कर के ये खिदमत कर रहे हैं, लोगों तक पहुँचा रहे हैं।
तो ठीक इसी तरह से ATN LIVE कुछ और जगहों पर चलेगा और वहाँ से हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से असहायों की सेवा में यहाँ के जो स्वयंसेवी संस्थाएं हैं या फिर हमारे जनप्रतिनिधि हैं और या फिर जिला प्रशासन के लोग हैं, उन तक मदद के कैसे और किस तरह से पहुंचाने का काम कर रहे हैं। हमारे सहयोगी आशीष कुमार गोलू के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE.